Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, एमसीसी का अभी स्ट्रे वैकेंसी राउंड चल रहा है। इसमें काफ़ी स्टूडेंट और पेरेंट्स के इस प्रकार से कमेंट्स आ रहे हैं कि इसमें कौन-कौन से कैंडिडेट को पार्टिसिपेट करना चाहिए, जिसके कितने मार्क्स हैं, कितने मार्क्स तक कैंडिडेट वाले को इसमें पार्टिसिपेट करना चाहिए और इसकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या जा सकती है AIIMS के स्ट्रे वैकेंसी राउंड के लिए। तो सबसे पहले हम इसके जनरली बाकी इंस्टीट्यूट के बारे में बात करें तो जो स्ट्रे वैकेंसी राउंड की फ्रेश रजिस्ट्रेशन की जो लास्ट डेट है वो 6 जनवरी 2021 रखी गई है। तो जिन कैंडिडेट ने फ्रेश रजिस्ट्रेशन नहीं किया है, अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं किया है, वो फ्रेश रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और जिन्होंने ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन कर रखा है उनको रजिस्ट्रेशन करने की आवश्यकता नहीं है। जो इसकी काउंसलिंग अथॉरिटी है, जैसे AIIMS न्यू दिल्ली हो गया, M U, B H U, B M M C, JIPMER, F M C और रिस्पेक्टिव डीम्ड यूनिवर्सिटी, उन्होंने अपने अपने वेबसाइट पर ये शेड्यूल और वेन्यू जारी कर दिया है स्ट्रे वैकेंसी राउंड के लिए। तो आपको जिस भी इंस्टीट्यूट में पार्टिसिपेट करना है उसकी वेबसाइट पर एक बार शेड्यूल और वेन्यू अवश्य चेक कर लें। डीम्ड यूनिवर्सिटी की कंडीशन में पर्टिकुलर डीम्ड की वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन करना होता है, तो आप जिस डीम्ड में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं उसकी वेबसाइट पर उसके शेड्यूल के अकॉर्डिंग ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर दें। 19 AIIMS का stray vacancy round AIIMS Delhi द्वारा कंडक्ट करवाया जाएगा। इसकी venue Jawaharlal auditorium AIIMS New Delhi है और डेट 12 जनवरी 2021 सुबह 9 बजे से स्टार्ट हो जाएगी। ऑफलाइन काउंसलिंग है, जो कैंडिडेट सेलेक्ट होंगे उनका 13 जनवरी 21 को मेडिकल होगा। अभी ये 7 जनवरी 2020 को एमसीसी की वेबसाइट पर रजिस्टर्ड कैंडिडेट की जो इंस्टीट्यूट वाइज एलिजिबिलिटी लिस्ट है वो पब्लिश हो जाएगी। उसमें अपना आप नाम चेक कर लें और जिस इंस्टीट्यूट में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं उसकी वेबसाइट पर बताई गई वेन्यू और टाइम के अकॉर्डिंग ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स के साथ में वहां प्रेजेंट रहें। ये 7 जनवरी से 15 जनवरी 2021 के बीच में कभी भी हो सकती है डेट। अभी हम AIIMS दिल्ली की बात करें तो AIIMS दिल्ली में आपको प्रेजेंट होना होगा 12 जनवरी को डॉक्यूमेंट्स के साथ में। इसकी जो कंडीशन है यानी कि ट्वेल्थ पास होना चाहिए, जनरल ओबीसी कैंडिडेट 60% मार्क्स के साथ इंग्लिश, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी में एग्रीगेट होना चाहिए। एग्रीगेट का मतलब इन चारों सब्जेक्ट का टोटल होना चाहिए। S C S T fifty percent और P W D forty five percent। तो ये इसमें जो मैक्सिमम मिनिमम मार्क्स की कंडीशन है इसमें। इसके बाद में आपने जो डॉक्यूमेंट्स प्रोड्यूस करने हैं वहाँ सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स होंगे। इसके साथ में जो आपने एमसीसी की वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन कर रखा है उसकी रजिस्ट्रेशन स्लिप अवश्य होनी चाहिए और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स के साथ में अगर S C, S T, O B C, E W S हैं तो उनका सर्टिफिकेट होना चाहिए। अब हम बात करें कि इसमें कितने मार्क्स तक वाले कैंडिडेट को पार्टिसिपेट करना चाहिए, तो इसमें 600 से अबोव मार्क्स तक वाले कैंडिडेट को पार्टिसिपेट करना चाहिए। हालांकि नीचे वाले कैंडिडेट भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं, लेकिन 600 से ऊपर वाले कैंडिडेट को जो जनरल कैटेगरी से हैं उनको तो पार्टिसिपेट करना ही चाहिए। अब हम बात करें कि इसकी कट ऑफ कितनी जा सकती है, तो दोस्तों मैं आपको बताऊं कि जो जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट हैं उनकी कट ऑफ 613 के नियर बाई जा सकती है, यानी कि 613 के नियर बाई इसकी कट ऑफ रह सकती है AIIMS दिल्ली की जनरल कैटेगरी की। अब हम बात करें बाकी कैटेगरी की कट ऑफ की, तो बाकी कैटेगरी की कट ऑफ है, जो मॉपअप राउंड की कट ऑफ है उससे 15 मार्क्स आप कम कर लें, वो इसकी कट ऑफ रह सकती है स्ट्रे वैकेंसी राउंड के लिए। तो ये जानकारी थी स्ट्रे वैकेंसी राउंड के बारे में। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।